हेलो, नमस्कार। कोविड-19 के इस मुश्किल घड़ी में बच्चों, हम सभी लोग अपने घरों में रहकर कार्य करने के लिए थोड़ा मजबूर हैं, लेकिन मुंबई महानगर पालिका ने आपको घर बैठे ही पढ़ाने या यूँ कहें अध्ययन करने का एक मौका दिया है, जो कि हमारे महानगर पालिका के चैनल द्वारा आपको वीडियो के रूप में लेसन प्रसारित किया जाएगा। और उस लेसन के जो विषय हैं वो आपके स्क्रीन पर दिखाई देंगे और उसके टॉपिक भी आपको स्क्रीन पर ही दिखाई देंगे। तो चलिए शुरू करेंगे हम आज का अपना लेसन।
जैसा कि बच्चों आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज की कक्षा आठवीं, हमारा आज का विषय गणित। गणित विषय में हमारा आज का जो प्रकरण है वह है आपके पाठ्यपुस्तक से lesson number 14 compound interest part second, अर्थात चक्रवृद्धि ब्याज भाग दूसरा। और मैं हूँ आपका वर्चुअल मार्गदर्शक अजयकुमार मौर्य, एमसीजीएम के वर्चुअल क्लासरूम दादर से। तो अब तक हमने इस लेसन में ब्याज की संकल्पना देखी और उससे संबंधित कुछ शब्दावलियों को भी समझा, जैसे कि जो मूल रकम होती है उसे मूलधन प्रिंसिपल पी अक्षर से दर्शाते हैं। उसी प्रकार दर, यानी जिस दर से ब्याज ली जाती है या ब्याज दी जाती है, यानी सौ पर कितना, जो कि प्रति वर्ष का हिसाब होता है, हर साल सौ पर कितना, जो कि प्रतिशत के रूप में लिखा जाता है, आर अक्षर से उसे दर्शाएँगे। उसके बाद कितनी अवधि समय के लिए यह रकम मूलधन जमा की गई है अथवा कर्ज के रूप में ली गई है, उस अवधि या समय को क या एन अक्षर द्वारा दर्शाते हैं। उसी प्रकार इस हिसाब किताब में जो भी ब्याज लेना पड़ लिया जाता है अथवा ब्याज दिया जाता है उसे इंटरेस्ट आई अक्षर द्वारा दर्शाते हैं। तो ये मुख्य अक्षर या शब्दावली हो गई। इसी में एक शब्दावली है अमाउंट मिश्र धन ए, जो कि मिश्र है, मिला हुआ है धन यह, यानी दो धन का मिलन है ये। कौन कौन सा धन? जो मूलधन है पी और जो ब्याज के रूप में मिला है कुछ रकम वो, या ब्याज के रूप में दिया गया रकम वो, दोनों को मिलाकर जो रकम बनती है वह मिश्र धन कहलाता है। तो ये पांच जो अक्षर आप देख रहे हैं, इन्हीं को समझकर इनसे एक सूत्र का निर्माण किया गया है, जो कि ब्याज का सूत्र होता है। ब्याज दो तरह से लिया या दिया जाता है, एक तो साधारण ब्याज के हिसाब से, दूसरा है चक्रवृद्धि ब्याज के हिसाब से। साधारण ब्याज की संकल्पना हमने पिछली कक्षाओं में की है। हम चक्रवृद्धि ब्याज के सूत्र को अपने पिछले लेसन में देखे हैं, उसी सूत्र द्वारा चक्रवृद्धि ब्याज की गणना की जाती है। तो उदाहरण में कुल कितनी रकम बैंक में जमा की या प्राप्त हुई यह ज्ञात करने के लिए मूलधन और ब्याज का योगफल किया जाता है, जो कि मिश्र धन कहलाता है। हमने पहले देखा मिश्र धन मतलब कुल रकम यानी मूल रकम धन ब्याज। तो मूलधन और ब्याज मिलाकर मिश्र धन होता है। मिश्र धन बराबर मूलधन धन ब्याज। इसे अक्षर के रूप में हम लिखेंगे ए बराबर पी धन आई, या आई ज्ञात करना हो तो ए माइनस पी, पी ज्ञात करना हो तो ए माइनस आई। इस तरह से हम तीन जानकारी में से दो जानकारी अगर दी गई हो तो तीसरी जानकारी आवश्यकता अनुसार ज्ञात कर सकते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज करने का सूत्र ज्ञात करने का सूत्र हमने जो देखा, तो चक्रवृद्धि ब्याज डायरेक्ट हम सूत्र द्वारा ज्ञात नहीं कर सकते। हम मिश्र धन ज्ञात करते हैं, उसमें से मूलधन घटा देते हैं तो चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है। तो मिश्र धन ज्ञात करने का सूत्र हमने देखा, चक्रवृद्धि मिश्र धन ए बराबर मूलधन पी गुणे एक धन दर आर बटे सौ और पूरे की घात एन, यानी एक धन आर बटे सौ की घात एन। एन क्या है? समय। तो यह एक सूत्र लेकर हमने चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात किया। तो ब्याज निकालना हो तो इसी मिश्रधन में से, यानी जो यह मिश्रधन का सूत्र है, इसमें से हम मूलधन को अगर घटा देते हैं तो चक्रवृद्धि ब्याज मिल जाता है। तो जब चक्रवृद्धि ब्याज पूछा जाए तो मूलधन घटा देंगे, ब्याज नहीं पूछा गया है, कुल रकम पूछी गई है, तो हम मिश्रधन ही ज्ञात करेंगे।
तो ये रहा ब्याज ज्ञात करने का एक सूत्र। अब चक्रवृद्धि ब्याज के सूत्र से हम अन्य तरह के व्यवहारिक प्रश्नों, उदाहरणों को हल कर सकते हैं, जिसे चक्रवृद्धि ब्याज के सूत्र का उपयोजन नाम दिया गया है। Application of formula for compound interest. तो कंपाउंड इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला है उसका हम अन्य तरह के कैलकुलेशन में कैसे उपयोग कर सकते हैं, इसे हम आज जानेंगे। तो एप्लीकेशन है ये, उपयोजन है ये। तो चक्रवृद्धि मिश्र धन का सूत्र हमें पता है, वह है P गुणे एक धन आर बटे सौ घात एन, जैसा कि लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो जब हमें ब्याज मिलता है मूलधन से एक्स्ट्रा, तो मिश्र धन हमेशा ज़्यादा ही हो जाएगा, है ना, मूलधन से ज़्यादा ही मिलेगा। लेकिन अगर ब्याज कम मिले, मूल माइनस में हो, नुकसान हो अगर हो जाए किसी वजह से, तो अंत में जो रकम मिलेगी मूलधन से कम हो जाएगी, यानी मिश्र धन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये सिंपल सा लॉजिक है। ऐसे दैनिक व्यवहार में हम बहुत सारे लॉजिक को देखेंगे जहाँ पर हम सेकेंड हैंड की वस्तुएँ खरीदते हैं, पुरानी वस्तुओं को खरीदते हैं, तो उसकी कीमत साल दर साल कम कम होती जाती है। जैसे पुरानी साइकिल है, पुराना टीवी है, पुराना कोई मशीन है, सिलाई मशीन है, अगर हम खरीद रहे हैं तो उसकी रकम जितनी जैसे जैसे पुरानी होती जाएगी वह कम कम होती जाती है। या हम अगर अपनी पुरानी साइकिल, टीवी, मशीन बेच रहे हैं तो हमने जितने में ख़रीदा था उससे कम दाम में ही वो जाएगा। जैसे जैसे पुरानी होती जाएगी कम दाम में बिकेगा। उसी प्रकार किसी गांव शहर की जनसंख्या, लोक संख्या भी क्या होती है, बढ़ती है, हर साल बढ़ती बढ़ती है। या अगर कम हो रही है हर साल तो वह भी एक कैलकुलेशन हिसाब किताब है कि कम हो रही है तो कैसे ज्ञात करेंगे किसी निश्चित दर से, या किसी निश्चित दर से वह बढ़ रही है तो कैसे ज्ञात करेंगे। तो इन सब प्रश्नों में भी हम चक्रवृद्धि ब्याज के सूत्र का उपयोग करते हैं। तो चक्रवृद्धि मिश्र धन हम जानते ही हैं, सूत्र है, बार बार याद कर लिए हमने, P एक धन आर बटे सौ की घात एन। तो जनसंख्या वृद्धि होती है, जनसंख्या कम भी होती है। सूत्र के अनुसार हम इस तरह के वृद्धि अथवा कमी को ज्ञात कर सकते हैं। अगर वृद्धि हो रही है यानी बढ़ रहा है तो जो दर होगा वह धनात्मक लेंगे। जो भी दर दिया गया होगा आर, वह पॉजिटिव होगा, धनात्मक होगा। कमी हो, अवपात हो, फिसलन हो, ये सब कमी के लिए है, नुकसान के लिए है, तो दर को ऋणात्मक निगेटिव लेते हैं। जैसे वृद्धि ज्ञात करनी है तो सूत्र बन जाएगा हमेशा की तरह पी एक धन आर बटे सौ की घात एन। लेकिन अगर हिसाब में कमी हो रही है, नुकसान हो रहा है, फिसलन हो रहा है, तो सूत्र में थोड़ा सा परिवर्तन आ जाएगा। पी एक धन आर बटे सौ, आर जो है वो ऋणात्मक हो जाएगा, माइनस आर. बाकी सब वैसे का वैसे ही रहेगा। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है और प्रश्न को हल करना है। हम उदाहरण देखते हुए समझने का प्रयास करते हैं। उदाहरण पेज नंबर 91 पर है, ध्यान से देखेंगे, पहले प्रश्न को पढ़ेंगे, फिर हमें समझना है कि हम दर को ऋणात्मक लेंगे या धनात्मक लेंगे। किसी शहर की जनसंख्या आठ प्रतिशत प्रति वर्ष यह दर है कि दर से वृद्धि हो रही है, वृद्धि मतलब बढ़ रहा है। वर्ष 2010 उस शहर की जनसंख्या दो लाख पचास हजार है 2010 में। तो 2012 में उस शहर की जनसंख्या कितनी होगी, यानी जनसंख्या बढ़ रही है तो 2012 यानी कितने साल बाद, 10 से 12, दो साल बाद जनसंख्या कितनी हो जाएगी, यह हमें बताना है। कुल जनसंख्या कितनी हो जाएगी मतलब हमें मिश्र धन ज्ञात करना है, कुल मिलाकर कितनी हो जाएगी। तो प्रश्न की जानकारी के अनुसार हमने देखा कि दर यानी वृद्धि हो रही है। 2010 की जनसंख्या कितनी है पहले उसको हम नोट करेंगे, वो है दो लाख पचास हजार। उसके बाद वृद्धि हो रही है कितनी हर साल प्रतिवर्ष आठ प्रतिशत, तो प्रतिवर्ष आठ प्रतिशत बढ़ रही है। समय कितना है, दस से बारह, एन बराबर दो वर्ष। 2012 में जनसंख्या कितनी हो जाएगी कुल मिलाकर, तो दो साल बाद जनसंख्या जो होगी वो ए होगी, और ए का सूत्र हमें पता ही है। तो ए ज्ञात करने के लिए हम सूत्र का उपयोग करेंगे। ए बराबर पी धन पी कोष्टक में एक धन आर बटा सौ, आर धनात्मक ही होगा क्योंकि वृद्धि है। अब जो जो मान दिए गए हैं सूत्र में रख देंगे। पी का मान दो लाख पचास हजार जनसंख्या कोष्टक में एक, आर दर है आठ प्रतिशत, आठ बटा सौ, और कितने वर्ष के बाद की जनसंख्या ज्ञात करनी है? दो वर्ष के बाद। तो एन दो घात दो, यह बन गया एक समीकरण। अब हल करेंगे दो लाख पचास हज़ार गुणे आठ बटे सौ को संक्षिप्त कर सकते हैं चार से काट के, या नहीं काटेंगे तो सौ एक कम सौ धन आठ, एक सौ आठ बटे सौ लेकर भी हल कर सकते हैं। तो एक सौ आठ बटे सौ गुणे एक सौ आठ बटे सौ दो बार, क्योंकि घात दो है। तो दो तरीका है, आप तो या तो आठ बटे सौ को संक्षिप्त कर लो और हल करो, या इसी तरह हल करेंगे। मैंने इसी तरह सौ लेकर ही हल किया है, सौ लेने पर नीचे जीरो जीरो मिल रहा है और दो लाख पचास हज़ार में भी चार जीरो है, तो काटना आसान हो जाएगा, इसलिए मैंने ऐसा लिया है। तो ये दो जीरो इस जीरो जीरो कट गया और अन्य दो जीरो कट गए, बचा पच्चीस गुणे ऊपर एक सौ आठ गुणे एक सौ आठ। गुणा करने पर आया दो लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ। आप गुणा करके देख लेंगे, पच्चीस गुणे एक सौ आठ गुणे एक सौ आठ, तो ए आ गया दो लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ। ये क्या है? ये है दो वर्ष बाद शहर की जनसंख्या इतनी हो जाएगी। शुरू में ढाई लाख थी, अब दो लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ हो जाएगी। तो 2012 की जनसंख्या दो लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ होगी। इसमें अगर ये पूछा होता कि कितनी बढ़ गई, तो ए में से पी घटा देंगे, दो लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ में से ढाई लाख घटा देंगे, तो जो भी आएगा इकतालीस हज़ार छः सौ, इतनी संख्या बढ़ गई दो साल में। लेकिन यहाँ पर कुल जनसंख्या कितनी होगी पूछा है, मतलब हमें ए ज्ञात करना है। तो हमारा उत्तर हुआ 2012 की जनसंख्या दो लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ होगी। बिल्कुल सही। हम पेज नंबर 92 पर एक उदाहरण है, उसे भी देखेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे। रेहाना ने वर्ष 2015 में एक स्कूटर साठ हजार रुपये में खरीदा। ठीक है। अवपात की दर, ध्यान दो, अवपात का मतलब होता है दाम घटना, फिसलन, कम होना। तो अवपात की दर 20 प्रतिशत प्रति वर्ष है, यानी प्रतिवर्ष 20 प्रतिशत दाम उसका घटता गया। दो वर्ष के बाद स्कूटर का मूल्य कितना होगा ये पता करना है। तो दी गई जानकारी के अनुसार हम पहले लिख लेंगे अपनी जानकारी को। तो प्रश्न में जो जानकारी है उसके अनुसार 2015 में स्कूटर का मूल्य यानी मूल रकम जो थी वह मूल दाम वह थी साठ हज़ार रुपये। ओके, दिया गया है दर अवपात की, यानी प्रतिवर्ष अवपात कमी जो हो रहा है वह आर, वह कितना है? बीस प्रतिशत। चूँकि अवपात है, कमी हो रही है, तो आर जो है वो ऋणात्मक हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे। तो समय कितने वर्ष बाद स्कूटर का दाम पूछा गया है? दो वर्ष बाद, तो एन दो है। और फिर दो वर्ष बाद स्कूटर का मूल्य कितना हो जाएगा? ए बराबर हमें ज्ञात करना है। तो सूत्र, सामान्य सूत्र हमें पता है, ए पी धन एक धन आर बटे सौ, ए कोष्टक में एक धन आर बटे सौ घात एन। अगर हम आर बीस लेते हैं शुरू में ही तो यहाँ सूत्र में आर को माइनस लिखेंगे, लेकिन हमने अगर वही सूत्र रखा है तो आर को निगेटिव लेकर बाद में हल करेंगे। सूत्र में आर को माइनस में रखेंगे किस तरह से? ए बराबर एक धन एक पी क्या है? पी गुणे ये मूलधन साठ हजार, कोष्टक में एक धन आर, यहाँ हम निगेटिव लेंगे क्योंकि अवपात है, तो माइनस ट्वेंटी हो गया ये बटे सौ घात एन। अब हल उसी तरह करना है, साठ हजार गुणे, अब बीस बटे सौ को संक्षिप्त करके हल कर सकते हैं हम, या सौ एकम सौ ऋण बीस अस्सी बटा सौ हम सीधे ले सकते हैं। आपकी इच्छा, आप चाहे जैसे भी कर सकते हैं। बीस से सौ काटेंगे तो पाँच हो जाएगा, पाँच एकम पाँच ऋण एक चार बटा पाँच आएगा, तो हम चार बटा पाँच लेकर भी हल कर सकते हैं, या अस्सी बटे सौ घात दो है तो दो बार गुणा होगा, जो भी है। चूँकि जीरो जीरो है साठ हज़ार में चार, इसलिए मैंने सौ रखकर इसको वैसे ही हल किया, तो कट गए साठ हज़ार सौ और सौ से, तो छः बचा गुणे अस्सी गुणे अस्सी, गुणा करने पे आ गया अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये, अर्थात ए बराबर अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये। तो हम देख रहे हैं दो वर्ष बाद स्कूटर का मूल्य हो गया अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये, घट गया, खरीदा था साठ हज़ार में, दो वर्ष बाद वो हो गया अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये। तो हमें ज्ञात करना था दो वर्ष बाद स्कूटर का मूल्य, और हमने ज्ञात कर लिया दो वर्ष बाद स्कूटर का मूल्य अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये हो गया।
तो हमने अभी देखा सूत्र में ए बराबर पी एक धन आर बटे सौ, यह सूत्र का उपयोग किया, घात एन है। इसी प्रकार इस सूत्र में चार घटक हैं ए पी आर एन, इसमें से कोई भी तीन घटक अगर दिया है तो हम कोई भी चौथा घटक ज्ञात कर सकते हैं। हर बार ए ही ज्ञात करना कोई ज़रूरी नहीं है। ए अगर पता है तो हम पी ज्ञात कर सकते हैं, और ए पी आर पता है तो हम एन ज्ञात कर सकते हैं, ए पी एन पता हो तो आर ज्ञात कर सकते हैं। तो कोई भी तीन घटक पता हो तो हम इसी सूत्र का उपयोग करके चौथा मान ज्ञात कर सकते हैं। जैसे कि प्रश्न संग्रह चौदह दशमलव दो, fourteen point two, page number ninety three पर है। हम इसी तरह का एक उदाहरण लेते हैं, प्रश्न क्रमांक पांचवा। किसी मूलधन का 16 प्रतिशत प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष का मिश्रधन चार हजार छत्तीस दशमलव आठ शून्य रुपये हुआ, यानी मिश्रधन दिया गया है, तो दो वर्ष बाद ब्याज कितना होगा? तो दो वर्ष में ब्याज पूछा गया है, ब्याज मतलब चक्रवृद्धि ब्याज आई पूछा गया है। मिश्रधन दिया है, दर दिया गया है, समय दिया गया है, आय ज्ञात करना है। तो प्रश्न में मूलधन तो दिया ही नहीं गया है पी, चलिए दर दिया गया है सोलह प्रतिशत और वृद्धि है, ब्याज मिल रहा है मतलब धनात्मक ही होगा। मिश्रधन कुल रकम कितनी मिल रही है दो वर्ष बाद? चार हजार छत्तीस दशमलव आठ जीरो रुपये, और समय दो वर्ष लगा है, यहाँ पर प्रश्न में ही लिखा गया है। और चक्रवृद्धि ब्याज कितना हुआ, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से ही पूछा गया है, कितना ये हमें ज्ञात करना है। चलिए सबसे पहले हम मिश्रधन तो दिया है, मूलधन जब तक ज्ञात न कर पाए तब ब्याज कैसे ज्ञात करेंगे? तो सूत्र का उपयोग करते हैं चक्रवृद्धि मिश्रधन का, ए बराबर पी एक धन आर बटा सौ की घात एन। अब जो जो जानकारी दी गई है उसको लिखेंगे। यहाँ इस प्रश्न में ए का मान दिया गया है चार हजार छत्तीस दशमलव आठ जीरो, पी ज्ञात करना है अभी एक धन आर दर दिया गया है सोलह, सोलह बटा सौ और समय है दो वर्ष। अब हमें किसी तरह से इस समीकरण को हल करना है और पी का मान ज्ञात करना है। तो हम संक्षिप्त कर लेते हैं सोलह बटे सौ को।
तो चार से कटेगा चार चौक सोलह, चार पच्चीस से कटेगा सौ, तो चार बटा पच्चीस हुआ। तो यहाँ हमें थोड़ा संक्षिप्त रूप मिला चार हज़ार छत्तीस दशमलव आठ जीरो बराबर पी गुणे पच्चीस एकम पच्चीस और चार उनतीस, घात दो है, उनतीस बटा पच्चीस गुणे उनतीस बटा पच्चीस दो बार। अब हम क्या करते हैं, P को एक तरफ रखते हैं और बाकी सब जो P के साथ वाला है यहाँ उसको दूसरे पक्ष में कर देते हैं। जो नीचे है भाग में वह दूसरे पक्ष में गुणा के रूप में चले जाएगा और जो गुणा के रूप में ऊपर है अंश में वह दूसरे पक्ष में हर में नीचे चला जाएगा, ये हमें पता है। इसलिए P बराबर P को एक तरफ रखते हैं तो चार हज़ार छत्तीस दूसरी तरफ पहले से ही है, पच्चीस पच्चीस का भाग है तो गुणा हो जाएगा पच्चीस पच्चीस से, और उनतीस उनतीस का गुणा है P में तो वहाँ दूसरे पक्ष में वह भाग हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, दशमलव को हटाकर हल करने का प्रयास करते हैं क्योंकि दशमलव में भाग देना थोड़ा मुश्किल काम लगेगा। तो चार हज़ार छत्तीस दशमलव आठ शून्य को हमने यहाँ पर क्या कर दिया, चार लाख तीन हज़ार छः सौ अस्सी लिख के दशमलव का अंक दो है तो बटे सौ कर देंगे तो दशमलव हट गया। तो दशमलव हटाकर हमने नीचे दो जीरो लगाया। ये किस लिए किया, ताकि सरल करना हो तो आसान हो जाए। अब हम क्या करेंगे, उनतीस से अगर हम भाग देते हैं इसको तो हमें मिलता है तेरह हज़ार नौ सौ बीस। फिर उनतीस से भाग देते हैं तेरह हज़ार नौ सौ बीस में तो हमें मिलता है चार सौ अस्सी। पच्चीस से सौ को काटेंगे तो आएगा पच्चीस चौका सौ, चार को काटेंगे चार सौ अस्सी से ऊपर, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, एक सौ बीस। बच गया क्या, एक सौ बीस गुणे पच्चीस, और गुणा करने पे P का मान आएगा तीन हजार। कितना आया, तीन हजार मूलधन आया। और ज्ञात क्या करना है, ब्याज। तो मूलधन आया तीन हजार रुपया। और अब हमें पता है ब्याज मूलधन मिश्रधन का एक मिला जुला सूत्र है, मिश्रधन बराबर मूलधन धन ब्याज, पी धन आई। इसका मतलब आई बराबर ब्याज क्या होता है, ए माइनस पी। उसी का सरल रूप अगला रूप दे दिया हमने पक्षांतर करके, यानी मिश्रधन में से मूलधन घटा दो। अब मिश्रधन है हमारे पास चार हज़ार छत्तीस दशमलव आठ जीरो, मूलधन अभी हमने ज्ञात किया तीन हज़ार रुपये, तो ब्याज कितना हुआ? घटाने पर आएगा। आई बराबर एक हज़ार छत्तीस दशमलव आठ ज़ीरो रुपये। तो दो वर्ष में ब्याज कितना हुआ? तो दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज हुआ एक हज़ार छत्तीस दशमलव आठ ज़ीरो रुपये। तो हमने यहाँ पर उपयोजन किया सूत्र का, अन्य घटक को ज्ञात किया, चक्रवृद्धि ब्याज को ज्ञात किया पी ज्ञात करके सूत्र द्वारा। इसलिए हमने पहले पांचवा प्रश्न किया। चलिए अब इसी प्रश्न संग्रह चौदह दशमलव दो का उदाहरण चौथा देखते हैं। क्या खास बात है इसमें प्रश्न में? आज एक मशीन दो लाख पचास हज़ार रुपये में खरीदी गई। उसके मूल्य में प्रति वर्ष दस प्रतिशत की दर से अवपात होता है, कमी होती है। तो दो वर्ष बाद मशीन का क्रय मूल्य से कितना कम होगा? क्रय मूल्य से कितना कम होगा मतलब यहाँ पर हमें आई ज्ञात करना है। ओके, ए ज्ञात करके मूलधन घटा देंगे तो कितना रुपया कम हो गया यह पता चल जाएगा। तो मशीन का वर्तमान यानी आज का कीमत कितना है, मूलधन, मूल रकम पी दो लाख पचास हज़ार, ये प्रश्न में दिया है। उसके बाद अवपात हो रहा है यानी कमी हो रही है। अवपात की दर क्या है प्रतिवर्ष? आर दस प्रतिशत, तो वो ऋणात्मक हो जाएगा। कितने वर्ष बाद पूछा गया है? तो दो वर्ष बाद पूछा गया। दो वर्ष बाद मूल्य में अंतर पूछा गया है, कितना कम होगा, तो आई ज्ञात करना है हमें। तो आई ज्ञात करने के लिए पहले ए ज्ञात करेंगे कि दो वर्ष बाद उसका मूल्य कितना हुआ। तो सूत्र है ए बराबर पी गुणे एक धन आर बटे सौ की घात एन। अब सूत्र में आर ऋणात्मक है, इसलिए एक धन ऋण दस हो गया आर बटे सौ घात एन दो है। मूलधन दो लाख पचास हज़ार पी हो गया, R minus ten N two. सरल रूप देंगे इसको तो दो लाख पचास हज़ार गुणे या तो दस से काट दो या हल करो सौ एक कम सौ, ऋण दस नब्बे बटा सौ हो गया और घात दो होने की वजह से ये नब्बे बटा सौ दो बार हो सकता है। लेकिन अब यहाँ पर सरल करना आसान है, जीरो से जीरो कट गया, नौ बटा दस। तो आई चलिए हम सरल करके करते हैं। अगर आप नब्बे बटा सौ रखेंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उत्तर बराबर वही आएगा।
केवल संख्या बड़ी हो जाती है। नौ बटा दस हुआ यह, इसकी घात दो होने से दो बार गुणा हो जाएगा। नौ बटा दस गुणा नौ बटा दस। अब दस में एक जीरो नीचे है, दोनों जगह एक एक जीरो है और ढाई लाख में चार जीरो है, यानी दस दहा में सौ, दस से एक बार कट गया और फिर दस से कट गया, यानी सौ, दो जीरो कट गया। तो बचा क्या? दो लाख सॉरी, दो हज़ार पाँच सौ ढाई हज़ार गुणे नौ गुणे नौ, यानी इक्यासी। और गुणा करने पे आएगा दो लाख दो हज़ार पाँच सौ। यह हुआ मशीन का दो साल बाद का मूल्य। तो ढाई लाख में ख़रीदा और दो लाख दो हज़ार पाँच सौ हो गया मूल्य मतलब मूल्य घट गया। तो दो वर्ष बाद मशीन का मूल्य दो लाख दो हज़ार पाँच सौ हो गया। तो कितना कम हुआ मतलब आई ज्ञात करना है। तो आई बराबर अब कम हो गया है तो मूलधन ज़्यादा है तो पी में से ए घटा देंगे। आ गया ढाई लाख में से दो लाख दो हज़ार पाँच सौ घटाएँगे। अंतर आ गया सैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो दो वर्ष बाद मशीन का मूल्य कितना कम हो गया? मूल रकम से सैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये कम हो गया। तो ये अवपात का प्रश्न था। इसी प्रश्न संग्रह का उदाहरण पहला। अब आप लोग आसानी से समझ सकते हैं उदाहरणों को। किसी उड्डान पुल ब्रिज बनाने के आरंभ में करते समय 320 मजदूर काम करते थे शुरू में। उसके बाद क्या किया, हर साल 25 प्रतिशत मजदूर बढ़ाते गए। तो दो वर्ष बाद वहाँ कितने मजदूर काम पर हो जाएँगे? तो वृद्धि हो रही है, बढ़ रहे हैं तो आर जो है धनात्मक ही होगा और वह है 25 प्रतिशत। इसके अलावा प्रश्न में और क्या क्या दिया गया है? शुरू में मजदूर थे पी 320 और कितने वर्ष बाद मजदूर को गिनना है हमें? दो वर्ष बाद। तो कितने मजदूर कुल होंगे? वह ए होगा और वही हमें ज्ञात करना है। सीधे सीधे सूत्र लगाएँगे। ए बराबर पी गुणे एक धन आर बटे सौ की घात एन। तो मूल मजदूर थे 320, एक धन आर धनात्मक ही लेंगे क्योंकि वृद्धि हुई है, पच्चीस बटा सौ की घात एन। पच्चीस को सौ यहाँ भी काट सकते हैं हम, तो ये हो सकता है एक बटा चार। तो अलग अलग तरीका है सरल करने का। यहाँ काट देंगे पहले ही तो हो गया ए तीन सौ बीस, कोष्टक में चार एक कम चार एक पाँच बटा चार हो गया, पाँच बटा चार की घात दो।
वैसे हम 125 बटे सौ करके भी काटेंगे तो पाँच बटा चार ही आएगा। तो पहले स्टेप में काटो चाहे दूसरे स्टेप में। हल करेंगे तो 320 गुड़े पाँच बटा चार दो बार, क्योंकि घात दो है। चार से कट गया 320, चार अठे बत्तीस, अस्सी बार। फिर चार से कट गया अस्सी, चार दूनी आठ, बीस बार। बच गया ए बराबर बीस गुड़े पाँच गुड़े पाँच, दो बार पाँच है। गुणा करने पे कितना आएगा? बीस पच्चीस सौ, पच्चीस पाँच सौ। तो दो वर्ष बाद कुल मजदूर हो गए पाँच सौ, शुरू में थे तीन सौ बीस। तो यह उत्तर मिला हमें। ठीक इसी प्रकार दूसरा प्रश्न, किसी गडरिया के पास 6200 भेड़ें हैं। ओके, प्रतिवर्ष उसकी संख्या में 10 प्रतिशत वृद्धि हो रही है, बढ़ रहे हैं। वेरी गुड। तो दो वर्ष बाद कितना है? वैसे ही प्रश्न है सेम जो अभी हमने देखा, वृद्धि है, धनात्मक हो गया दर। प्रारंभ में भेड़ कितने थे? 6200 और कितने समय बाद पूछा गया है? तो दो वर्ष बाद कितना होगा ये पूछा गया है। तो प्रारंभ में भेड़ 6200, बिल्कुल वही सूत्र लगाना है जो हमने अभी किया, सीखा, और उसके तरीके में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। शुरू में 6200 भेड़, पी हो गया, एक धन आर कितना है, वृद्धि है 10 प्रतिशत की, तो आर दस हो गया बटे सौ। अब चाहो तो यहीं पर सौ को हम सरल कर लेते हैं, दस से सौ को काट देते हैं तो संक्षिप्त रूप हो जाएगा एक बटा दस, दस एक कम दस, एक ग्यारह बटा दस बन जाएगा। एक धन एक बटा दस, ग्यारह बटा दस हो गया, और घात दो है तो ग्यारह बटा दस दो बार गुणा के रूप में लिख देंगे छः हज़ार दो सौ में। तो दस में एक ज़ीरो है, दस से कट गया, दोनों दस से यानी सौ से कट गया, छः हज़ार दो सौ बासठ बचा गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह, गुणा करने पे आया सात हज़ार पाँच सौ दो। आप लोग चेक कर लीजिए गुणा सही है या गलत। छः सात हज़ार पाँच सौ दो अगर आया तो इतनी भेड़ें अभी हो गई गडरिया के पास, यही पूछा गया है। तो दो वर्ष बाद भेड़ों की कुल संख्या सात हज़ार पाँच सौ दो हो गई। इसमें एक उदाहरण और है, प्रश्न तीसरा।
किसी जंगल में चालीस हज़ार पेड़ हैं, वृक्ष हैं, और वृक्षों की संख्या हर साल पाँच प्रतिशत बढ़ रही है, तो तीन वर्ष बाद कितनी हो जाएगी? यानी यहाँ ए ज्ञात करना है, वृद्धि है तो दर धनात्मक होगा, तो प्रश्न बिल्कुल पहले जैसा ही है, दर धनात्मक है पाँच प्रतिशत। शुरू में वृक्ष कितने थे? चालीस हज़ार। तीन साल बाद कितने होंगे यह पूछा गया है। ए सूत्र वही, ए बराबर पी एक धन आर बटे सौ की घात एन। पहले वृक्ष चालीस हज़ार, एक धन आर दर है पाँच बटा सौ, तीन साल बाद तो घात तीन, पाँच बटे सौ को संक्षिप्त रूप देंगे, पाँच से कट गया एक बटा बीस, तो यह बन जाएगा कोष्टक में चालीस हज़ार गुणे एक धन एक बटा बीस हो गया, बीस एक कम बीस और एक इक्कीस, इक्कीस बटा बीस घात तीन है, मतलब चालीस हज़ार में इक्कीस बटा बीस गुणे इक्कीस बटा बीस तीन बार गुणा करना होगा। संक्षिप्त रूप देखो, बीस से कट गया चालीस हज़ार दो हज़ार बार, फिर दूसरे बीस से कट गया दो हज़ार सौ बार, फिर बीस से कट गया सौ पाँच बार। तो ए बराबर क्या आएगा? ए बराबर आएगा पाँच बचा है पहले, फिर इक्कीस गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस तीन बार गुणा करने पे आ जाएगा छियालीस हज़ार तीन सौ पाँच। तो तीन साल बाद वृक्षों की संख्या हो गई। यहाँ मैंने भेड़ लिखा है, भेड़ नहीं, भेड़ तो पहले प्रश्न में था। यहाँ आएगा वृक्षों की संख्या छियालीस हज़ार तीन सौ पाँच। तो आप इसको ज़रूर सुधार लेंगे।
तो बच्चों, आपने देखा आज का लेसन, उसके प्रमुख मुद्दों को ध्यान से बार बार दोबारा देखकर समझने का प्रयास कीजिए, क्योंकि एक बार देखने पर किसी को भी वो पूरा मुद्दा समझ में नहीं आता। तो जैसे ही हम दो बार तीन बार देखेंगे तो हमें वह समझ में आने लगेगा। और इसके आगे की जानकारी जो होगी बच्चों, वह निश्चित ही हमारे अगले वीडियो में होगी। तो उस वीडियो को देखने के लिए, उसकी सूचना प्राप्त करने के लिए जो नीचे सब्सक्राइब का बटन होता है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन ऑन रखिए, ताकि जैसे ही हमारा लेसन चैनल पर डाला जाएगा आपको वह तुरंत प्राप्त होगा। तो अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। Thank you.